नमस्कार मैं हूँ प्रशांत भारत द्वाज और आप देख रहे हैं निउस्टूम पोस्ट विपक्ष के हंगामे के बीच आज चुनाव कानून संशोधन विधेयक 2021 लोकसभा में पास हो गया इस विधेयक में वोटर आईडी कार्ड को आधार कार्ड से जोडने का प्रावधान किया गया है सरकार के इस कदम को चुनाव सुधारों की दिशा में बेहद महतुपूर्ण कदम माना जा रहा है सरकार का कहना है कि इस से वोटर लिस्ट में दोहराव और फरजी मतदान रोकने में मदद मिलेगी लोकसभा में जब ये कानून पेश किया गया तो कॉंग्रस, तरणमूल कॉंग्रस, AIMIM, RSP और बसपा जैसे विपक्षी दलों ने इसे सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ बताते हुए इसका विरोध किया लेकिन यहां अब सबसे पहले सवाल ये उठता है कि सरकार ये विधेयक क्यों लेकर आ रही है आधार कार्ड और वोटर आईडी को लिंक कराने से क्या कोई फायदा होगा और क्या आपके लिए ऐसा कराना अनिवार्य होगा कैसे इस विधेयक में लेंगिक भेदभाव खत्म करने का प्रावधान शामिल किया गया तो इन सभी सवालों के जवाब आज हम इस विडियो में आपको देने जा रहे हैं इस विधेयक में आपके वोटर आईडी कार्ड को आधार से जोडने का प्रावधान किया गया है ताके मतदाता सूची यानि के वोटर लिस्ट में एक ही नाम के दोहराव से बचा जा सके और फरजी नामों को उसमें शामिल होने से रोका जा सके चुनाव आयोग काफी लंबे वक्त से इस सुधार की मांग कर रहा था लेकिन अब सवाल ये भी है कि आधार कार्ड और वोटर आईडी को लिंक कराने से भला क्या फायदा होने वाला है तो चुनाव आयोग के मुताबिक आधार से वोटर कार्ड लिंक हो जाने के बाद वोटिंग में फरजी वाड़ा रुख सकता है इसके अलावा इलेक्ट्रोनिक वोटिंग की दिशा में भी ये एक एहम कदम होगा अगर ये लागू हो पाता है तो प्रवासी वोटर वहाँ वोट डाल पाएंगे जहां से उनका वोटर कार्ड होगा सरकार ने विधेयक के ड्राफ्ट में इसे एच्छिक यानि के वोलंटरी कहा है यानि अगर आप अपने वोटर कार्ड को आधार से जोड़ना चाहते हैं तो ऐसा कर सकते हैं लेकिन अगर नहीं चाहते हैं तो ये कोई जरूरी नहीं है इसलिए इसे अनिवारे नहीं रखा गया प्रस्तावित विधेयक की खास बात ये भी है कि इसमें सशस्त्र बलों और केंद्रिय सशस्त्र पुलिस बलके कर्मियों के लिए निर्वाचन नियमों को लेंगिक आधार पर एक समान बनाने का प्रस्ताव भी शामिल है इसके तहट चुनाव आयोग ने महिला सेन्य कर्मियों के पती को भी सर्विस वोटर का दर्जा देने के लिए जन्प्रत्निधित्व कानून में बदलाव के लंबित प्रस्ताव पर अमल करने का अनुरोध किया था मौजूदा विवस्ता में सेन्य कर्मियों की पतनी को सर्विस वोटर का दर्जा तो मिल जाता है लेकिन महिला सेन्य कर्मी के पती को ये दर्जा देने का कोई प्रावधान नहीं है चुनाव आयोग ने कानून मंत्राले से जन्प्रतिनिधित्व कानून में सेन्य मतदाताओं से संबंधित प्रावधानों में पतनी शब्द को बदल कर उसकी जगह स्पाउस याने जीवन साथी करने को भी कहा था अब सवाल ये उठता है कि वोटर आईडी कार्ड और आधार को जोडने की शुरुवात आखिर कब हुई थी असल में ये कोई अब ताजा मामला नहीं है फरवरी 2015 में भारतिय निर्वाचन आयोग याने इलेक्शन कमीशन ने वोटर पहचान पत्र को आधार से जोडने की शुरुवात कर दी थी ततकालीन मुख्य चुनावायोग्त SS ब्रह्मा ने इसे शुरु किया था हाला कि सुप्रीम कोट ने उसी साल अगस्त में PDS, LPG और केरोसिन के वित्रण में आधार के इस्तमाल पर रोक लगाने के वजह से बाद में इस कारवाई को चुनावायोग ने इस्थगित कर दिया था इसके बाद 2019 के अगस्त महीने में चुनावायोग की तरफ से कानून मंत्राले के सचिव को एक चित्थी लिखी गई इस चित्थी में जन प्रतनिधित्व कानून 1950 और आधार अधिनियम में सन्शोधन के लिए प्रस्ताव लाने की बात लिखी गई थी आधार को जोडने से वोटर कार्ड के फरजी वाले से बचा जा सकता है तो उम्मीद है आपको इस नई विधयक से जुड़े सभी सवालों के जवाब मिल गए होंगे हमारी इस विडियो में फिलाल इतना ही फिर मिलेंगे एक नई विडियो में नई जानकारी के साथ तब तक आप चुड़े रही है हमारे साथ और देखते रही है न्यूजरूम पोस्ट नमस्कार